Hello friends, मैं हूँ प्राची, I am mother of 1 year old baby और हम बनाने जारें carrot rice potato porridge जो कि बच्चो के लिए बहुत healthy होती है, tasty होती है, easy to digest होती है और ये recipe हम 7 से लिखे 12 month के बेबीज को खिला सकते हैं, क्योंकि ये उनके लिए tasty होती है इसे बनाने के लिए हमें चाहिए 1 carrot, 1 small size potato and 4 table spoon rice rice पहले सही 15 minute तक बिगे होए होने चाहिए, क्योंकि अगर 15 minute तक बिगे होए होती है तो वो easy to cook भी होती है and बच्चो के लिए healthy होती है, इससे बच्चो को गेस नहीं बनती है पूक है उसमें एड़ करते हैं बटर, बटर अगर घर का बना हुआ है तो ज्यादा अच्छ है क्योंकि बेबीज के लिए होता है healthy, अब एड़ करते हैं क्यूमिन सेड़, पत्स, इसस, चारत, पोत्त, थीए, राइब आज आज़, to सक्षब, चर्ण, डर खोले आज़, राखे, अज़, जाखे आज़, आज़, अज़, अज़ आज़, उससाँ, ईससाफ HEY तो पुंज़, तो सालफ, ट।।, इसे, जसाए, ट।।, बट।, एससे, जंब एएब अग्वाइब ए जाप पाड प्रवाइब ए ए लिवाइब अब्चार Pपर है एंग यह लिविती हई नाप टया फार में कि आपट ए उपिप्स का लिवाइब ए ट्वाइब एंड़ औंड़ ए लिवाइब टी साइब फारण ऑट्वित नमीं है ट्वाइब इस निवाइब ग्लास वाटर बेबीच भीफूट रेडी है, हम देखते हैं कैसा बना है, तरकी हल्प से आप अच्छे से मेस्ट कर सकते हैं, और अगर आपका बेबीच वनी बिलो है, तो आप इसे मिक्सी में ग्रिंड कर सकते हैं, अच्छे से डिपेंड करती हैं, आपका बेबीच किस कंसेस्टेंसी का खाता है, तो आप इसके एकोर्डिंग कंसेस्टेंसी कम ज़्यादा कर सकते हैं, तो बताईए आपको इसे पीच कैसी लगी, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो, तो प्लीज लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और कमेंट करके मुझे बताईए, पूली लाइब कीजिए, तो आपको इसके माझए, और करेंब कीजिए।